हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ बिना आटा गूथे, बिना बेले कचौरी की रेसिपी, जो खाने में टेस्टी लगती है, साथ में बनाना भी इजी होता है। और एक ख़ास बात है कि आज हम इसे बिना लहसुन प्याज का बनाएँगे, जो कि खाने में अपने आप में बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो फिर देर किस बात की, चलिए बनाते हैं। तो इस रेसिपी को आज हम बनाएँगे सूजी से। उसके लिए क्या करना है, एक कप सूजी लेना है। आप कटोरी से भी मेज़र कर सकते हो, नाप सकते हो, एक कटोरी भी ले सकते हो। अब इसमें क्या करेंगे, नमक डाल देंगे और कोई भी चीज़ डालने की ज़रूरत नहीं, सिर्फ नमक इनफ है। अब इसमें हम पानी डाल के घोल रेडी करेंगे। तो पानी कितना डालना है, तो स्टार्टिंग में एक कप पानी डालेंगे। जैसे एक कप सूजी है तो एक कप पानी। पहले इसको घोल लेंगे। तो आप देख सकते हैं एकदम सख्त है, ये पूरा घुला नहीं है, लिक्विड ही नहीं हुआ है, गाढ़ा लग रहा है। तो उसमें आधा कप और पानी डालेंगे। बस आधा कप पानी डाल के फिर से घोल रेडी कर लेंगे। घोल को पतला भी बहुत नहीं रखना है और गाढ़ा भी नहीं, मीडियम रखना है। तो ये घोल बन के रेडी हो गया है। दूसरी तरफ क्या करेंगे, एक कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई में एक चम्मच तेल डालेंगे, बस एक चम्मच काफ़ी है। और यदि आप नहीं भी डालना चाहते हैं तो कोई बात नहीं, बिना तेल का भी बना सकते हो। तो अब इसमें आधा चम्मच जीरा डालेंगे। मीन्स ये छौंक हो गया, छौंक रेडी हो गया। तो एक कोई कोई रहते हैं ना कि नहीं बिल्कुल भी तेल नहीं खाना चाहते हैं, तो आप इस बिना तेल का भी बना सकते हो। मैं आगे बताऊंगी किस तरीके से आप बनाएंगे बिना तेल का। तो अब क्या करना है कि ये अच्छी तरह से जीरा चटक गया है। अब सूजी का घोल जो हमने रेडी करके रखा है अब उसे डाल देना है। अब डाल के अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। जैसे आप मिक्स करेंगे ना वैसे ही ये गाढ़ा होना शुरू हो जाएगा। तो देखिए मैं बहुत ज़्यादा पतला नहीं करी हूँ, बहुत ज़्यादा पतला करेंगे ना तो ये कचौरी एकदम मतलब सॉफ्ट बनेगा, और थोड़ा सा सख्त रखेंगे तो मीन्स सख्त ये पकेगा तो क्रिस्पी एकदम कड़क कड़क कचौरी बन के रेडी होगा। यदि आपको कड़क पसंद है तो इस तरह तरीके से बना सकते हो, और यदि सॉफ्ट पसंद है तो आप थोड़ा सा घोल को पतला कर लें। तो देखिए लगभग लगभग ये सूजी का डो बन के रेडी हो गया है, एकदम डो के फॉर्म में आ गया है, चिकना भी हो गया है पूरा, मीन्स बिल्कुल भी दानेदार नहीं लगेगा। जैसे हम लोग गर्म पानी में सूजी को डाल के मिक्स करते हैं ना, जिसको हम लोग अपने लैंग्वेज में चाड़ना कहते हैं। तो देखिए अब इसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे कि हल्का सा पीलापन आए, ज़्यादा नहीं डालना है, सिर्फ चुटकी से बोलोगे तो एक चुटकी। अब अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। तो अब ये सूजी का डो बन के रेडी हो गया है। तो क्या करेंगे, अब इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे और ठंडा होने के लिए थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे, क्योंकि अभी काफ़ी गर्म है। जैसे आप हाथ से टच करेंगे तो हाथ जल जाएगा। तो ज़्यादा नहीं, पाँच से सात मिनट तक छोड़ना है। तो पाँच से सात मिनट हो गया है, ये डो ठंडा हो गया है। तो अब इसमें क्या करेंगे, एक चम्मच डालेंगे मैदा। बाइंडिंग के लिए डाल रहे हैं। मैदा क्यों डाल रहे हैं, मैदा डालने से क्या होता है, पहले जो ऊपर का लेयर है ना, वो चिकना दिखेगा। सूजी रहने के कारण हल्का दानेदार दिखता है ना तो वो नहीं दिखेगा, बिल्कुल भी नहीं, एकदम पूरा चिकना स्मूथ बनेगा। तो इस तरह से मसल मसल के मिक्स कर लेना है और ज़्यादा भी मैदा नहीं डालना है, यदि मैदा नहीं है ना तो कॉर्नफ्लावर भी डाल सकते हो। लेकिन लेकिन जनरली हमारे घरों में मैदा तो एनी टाइम रहता ही रहता है। तो अब इसमें थोड़ा सा धनिया पत्ती भी डाल देंगे। धनिया पत्ती से देखने में सुंदर लगता है, इसीलिए डाल रहे हैं। अब धनिया पत्ती डाल के अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए ये डो के फॉर्म में आ गया है तो अब इसे हम साइड में रख देते हैं। दूसरी तरफ क्या करेंगे, एक कढ़ाई में तेल डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालना है, दो चम्मच तेल डालेंगे। तेल को गर्म होने के लिए छोड़ देना है। तो तेल गर्म हो गया है तो अब इसमें पंचफोरन डालेंगे। पंचफोरन में क्या होता है, जीरा, सरसों, मेथी, सौंफ, अजवाइन, इतना। पंचफोरन यदि है तो डालें, नहीं है तो सिर्फ जीरा भी डाल सकते हैं। लेकिन पंचफोरन डालने से क्या होता है, टेस्ट ज़्यादा आता है, उभर के आता है एकदम। तो अब इसमें डाल देंगे एक टुकड़ा अदरक जिसको हमने बारीक काट लिया है। अभी बहुत है सॉफ्ट अदरक रहता है, इसीलिए काट के ही ले रही हूँ, नहीं तो आप ग्रेटर से ग्रेट करके ले सकते हैं। आधा चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, साथ में आधा चम्मच कसूरी मेथी, आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर डालेंगे और इन सबको तेल के साथ एकदम लो फ्लेम में भून लेंगे कि मसाला जले नहीं, हाई फ्लेम नहीं रखना है, या फिर आप गैस का फ्लेम ऑफ कर दें। तो देखिए मसाला भुन गया है, ज़्यादा भुनेंगे तो कलर चेंज हो जाएगा और टेस्ट भी। अब इसमें दो पीस बड़े साइज़ का उबला हुआ आलू डाल देंगे भरता, और या फिर आप अपने फैमिली के अनुसार आलू की क्वांटिटी को ज़्यादा कर सकते हो या फिर कम कर सकते हो। अब अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। तो पूरा मसाला मिल चुका है आलू में। तो अब इसमें डाल देते हैं नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। साथ में ही डाल देंगे एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर। हल्दी थोड़ा सा ही डालना है, ज़्यादा नहीं। और साथ में ही डाल देंगे बारीक कटा हुआ धनिया पत्ती। यदि आप लहसुन प्याज खाते हैं तो लहसुन भी डाल सकते हैं और प्याज भी डाल सकते हैं, या फिर ऐसे ही सिंपल प्लेन बनाएं, देखिएगा कितना ज़्यादा टेस्टी लगता है। सिंपल मसाला है, जैसे समोसा का मसाला होता है ना वैसे ही है, लेकिन खाने में ज़ोरदार लगता है। तो चटपटा आलू का मसाला बनके रेडी हो गया है। तो अब इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। तो आलू का मसाला भी रेडी है और सूजी का डो भी रेडी है। तो अब क्या करेंगे, छोटे छोटे साइज़ का एक साइज़ का इस तरह से पहले पोर्शन में बांट लेंगे। तो सब कचौड़ी एक साइज़ का बनेगा। तो हाथ में लेंगे एक लोई और लोई को इस तरह हाथ से चिकना कर लेंगे। एकदम चिकना कर लेना है कि बिल्कुल भी नहीं लगे कि सूजी डला हुआ है, दानेदार नहीं। अब इस तरह से कटोरी के शेप में बना लेना है। नॉर्मल जैसे हम लोग पराठा बनाते हैं किस तरह से बनाते हैं, बस वैसे ही है। आप किसी भी तरह से बनाइए और सिर्फ आलू का स्टफिंग डालिए कि बाहर नहीं निकले, बस इस तरह से। और सूजी रहने के कारण ना बिल्कुल मेहनत नहीं लगता है, आसानी से ये हो जाता है पैक। अब इस तरह से पैक कर लेना है।
तो देखिए, एक कचौरी पैक हो गया है। आप इसी तरह से बाकी का भी बना के रेडी कर लेंगे। हल्का हल्का हाथ से इस तरह से गोल कर लेंगे कि देखने में सुंदर लगेगा। फ्लैट भी कर सकते हो, आप अपने पसंद का और भी शेप में बना सकते हो। तो सारी कचौरी को हमने भर के रख लिया है तो चलते हैं फिर अब इसे फ्राई करेंगे। यदि आप फ्राई करके नहीं खाना चाहते हैं ना तो इसमें पानी में से उबाल के भी खा सकते हो। गर्म पानी में डाल दें और उबाल लें, वो भी खाने में टेस्टी लगता है, लेकिन ज़्यादा टेस्टी तला हुआ लगता है। तो बस गरम तेल करके इस तरह से एक एक पीस करके डाल देंगे। डाल के पलट पलट के गोल्डन होने तक फ्राई करेंगे। तो अब इसे पलट लेते हैं। अब दूसरे साइड भी गोल्डन होने तक फ्राई करेंगे। तो अब ये कचौरी बन के रेडी हो गया है। दोनों साइड गोल्डन कलर का हो गया, एकदम क्रिस्पी भी है। तो अब निकाल लेते हैं। बाकी का भी सेम ऐसे ही फ्राई कर लेंगे। तो सारे सूजी के कचौरी बन के रेडी हो गए हैं। ना इसे बेलने का झंझट लगा, ना फिर आटा गूँथने का, आसानी से आप इस तरीके से बना सकते हो। और यदि आपके घर कोई गेस्ट आ रहे हैं या फिर सुबह का नाश्ता में बनाना हो तो भी आप बना सकते हो। तो फ्रेंड्स, अगर बनाना हो तो इसी तरीके से बनाएं, देखिएगा कितना ज़्यादा टेस्टी लगता है और एकदम क्रिस्पी बन के रेडी होता है। तो फ्रेंड्स, अगर आज की ये रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।